Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो session में हम 15 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस session को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking एंड economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, हमने current affairs funda ऐप में एक नया सेक्शन भी ऐड किया है क्विज नाम से, और current affairs funda पर जितने भी current affairs पढ़ाए जाते हैं उन सभी की प्रैक्टिस आप इन क्विज के माध्यम से कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जल्दी से आप ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो session की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Nokrek biosphere reserve is located in which state? पूछ रहे हैं कि नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है। ऑप्शंस देखते हैं, आसाम, राजस्थान, मेघालय या फिर उत्तर प्रदेश। जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Which country has become the first outside Asia to issue cards using RuPay technology? कौन सा देश रुपे कार्ड जारी करने वाला एशिया के बाहर पहला देश बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, मॉरिशस। आपको जानना चाहिए prime minister of India Narendra Modi, prime minister of Mauritius Pravind Kumar Jugnauth, president of Sri Lanka Ranil Wickremesinghe, इन तीनों ने ही मिलकर RuPay cards and unified payments interface यानी कि यूपीआई कनेक्टिविटी को लॉन्च किया है। एक्चुअली भारत और मॉरिशस के बीच में तो रुपे कार्ड और यूपीआई कनेक्टिविटी दोनों ही लॉन्च किए गए, वहीं भारत और श्रीलंका के बीच केवल यूपीआई कनेक्टिविटी लॉन्च किया गया है। इसी के साथ जो मॉरिशस की माउ CAS कार्ड स्कीम है, इसके माध्यम से अब बैंक्स रुपे कार्ड्स डोमेस्टिकली इशू कर सकेंगे। इसी के साथ मॉरिशस फर्स्ट कंट्री बन गया है आउटसाइड एशिया जो कि रुपे टेक्नोलॉजी को यूज़ करके कार्ड्स इशू करेगा। वहीं अगर हम बात करें श्रीलंका के साथ, तो जो भी इंडियन ट्रैवलर्स श्रीलंका जा रहे हैं वो क्यूआर कोड बेस्ड पेमेंट्स कर सकते हैं किसी भी मर्चेंट की दुकान पर जहां पर यूपीआई ऐप चल रहा है।
इसी तरह से अब सात कंट्रीज़ हो गई हैं जहां पर इंडियंस यूपीआई के माध्यम से पेमेंट्स कर सकते हैं। तो भूटान सबसे पहले ऐसी कंट्री था जिसने यूपीआई अडॉप्ट किया था 2021 में। उसके बाद फिर ओमान, यूएई, नेपाल, फ्रांस भी इस लिस्ट में शामिल हो गए और दो श्रीलंका और मॉरिशस अब हो चुके हैं। How many units of free electricity per month are offered to households under the PM Suryaghar Muft Bijli Yojana? PM Suryaghar Muft Bijli Yojana के तहत घरों को प्रति माह कितनी यूनिट मुफ्त बिजली प्राप्त होगी? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है, अप टू 300 यूनिट्स। आपको जाना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अनाउंस किया है पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना, जो कि एक रूफटॉप सोलर स्कीम है और लगभग एक करोड़ हाउस होल्ड्स को यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रिसिटी देने की बात कही जा रही है। इन्वेस्टमेंट लगेगा इस स्कीम में पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का और 300 यूनिट्स तक की फ्री इलेक्ट्रिसिटी पर मंथ यहाँ पर ऑफर की जाएगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर कोई भी फाइनेंशियल बर्डन पीपल पर नहीं पड़ना देगा, ऐसा सरकार ने कहा है, और सब्सिडीज़ भी प्रोवाइड कराएगा सोलर पैनल वगैरह के लिए। अच्छा, ये आपको बता दूं मैं, ये स्पेशल जनरल अवेयरनेस क्लासेस आपके लिए हम लेकर आए हुए हैं एसबीआई के लिए, तो इन्हें आप देखना ना भूलें। एक्चुअली जब आ, मैंने सर से कहा था कि सर इस तरह की स्पेशल क्लासेस हम लॉन्च कर देते हैं और यूट्यूब पर एक क्लास आई आ गई है, बाकी क्लासेस अब ऐप पर आएंगी, ठीक है। तो मुझे लगा था अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, पर जो है एक दिन हो चुका है इसे अपलोड हुए हुए, पर अभी भी कुछ खास रिस्पॉन्स आपका नहीं आया है, जबकि इससे इतना अच्छा इनिशिएटिव आपके लिए लिया गया है, ठीक है। तो कोई ऐसा इनिशिएटिव हम लेते हैं पर आप लोगों का सपोर्ट नहीं मिलता, तब ऐसा लगता है कि कोई नहीं यार, अब इस तरह के इनिशिएटिव लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, तब ऐसा लगता है, है ना। आप इसमें देखेंगे तो आपको पिछले पाँच छः महीनों के जो वो होती है ना, जैसे हम चेरी पिक कहने कहते हैं, चेरी पिक करना कहते हैं कि हाँ बिल्कुल अच्छी अच्छी चीज़ें एकदम पिक कर लिया आपने, तो वही करंट अफेयर यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। जो ऐसे करंट अफेयर हैं जो देखते ही आपको लगता है कि हाँ ये पूछा जाएगा, और वो भी ईजी तरीके से, ठीक है, पिछले पाँच छः महीने के, तो अच्छा खासा आपका रिवीजन इससे हो जाएगा। तो ये क्लास आप देखना ना भूलें, बाकी क्लासेस आपको हमारी current affairs funda ऐप पर मिलेंगी और इसके लिए कोई भी कॉस्ट नहीं है, ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। Recently, Dattaji Rao Krishna Rao Gaikwad passed away. He was associated with which sport? हाल ही में दत्ताजी राव दत्ताजी राव कृष्णराव गायकवाड़ का निधन हो गया, वह किस खेल से संबंधित थे? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है क्रिकेट।
देखिए, former Indian skipper Dattajirao Krishna Rao Gaikwad, D K Gaikwad, इनका हाल ही में 95 की एज में निधन हो गया है और अपनी डेथ से पहले ये ओल्डेस्ट लिविंग इंडियन क्रिकेटर अब तक थे। बड़ौदा को इन्होंने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में रिप्रेजेंट किया है, रणजी ट्रॉफी भी इनकी अगुवाई में जीती बड़ौदा, और इंटरनेशनल डेब्यू इन्होंने 1952 में किया था। और ऑबिचुरीज देख लेते हैं। मीर मोहम्मद फारूक नस्की, जो कि वेटरन ब्रॉडकास्टर रहे, पोइट रहे, साहित्य अकेडमी विनर रहे, इनका हाल ही में 83 की एज में निधन हो गया। जाने मानी literature एंड Padmashri awardee Usha Kiran Khan, इनका भी हाल ही में निधन हो गया 78 की एज में। हिंदी और मराठी लैंग्वेजेस में इन्होंने लिखा है और एकेडमिक हिस्टोरियन भी ये रही है। Where was the statue of India's first chief of defence staff late General Bipin Rawat unveiled? Bharat के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ दिवंगत जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है देहरादून। देखिए, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने एक लाइफ साइज स्टैचू इंडिया के first chief of defence staff general Bipin Rawat का देहरादून में अनवेल किया है। लाइफ साइज मतलब जो रियल में उनकी जो है हाइट रही थी उसी हाइट का स्टैचू। जनरल रावत, उनकी वाइफ मधुलिका रावत और इनके अलावा 12 और मिलिट्री पर्सनल, ये सभी हेलीकॉप्टर क्रैश क्रैश के दौरान इनकी मृत्यु हो गई थी कुन्नूर तमिलनाडु में, 2021 की ये बात है। What is the theme for National Productivity Day 2024? राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस 2024 का विषय क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है artificial intelligence, productivity engine for economic growth. आपको जानना चाहिए हर साल 12 दिसंबर को नेशनल प्रोडक्टिविटी डे मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल की स्थापना की गई थी। इस बार थीम रहा artificial intelligence AI, productivity engine for economic growth. वहीं आपको जानना चाहिए कि नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल ये एक सेल्फ गवर्निंग ऑर्गेनाइजेशन थी जिसकी ऑर्गेनाइज जिसकी स्थापना ministry of commerce and industry द्वारा 1958 में की गई। नेशनल वीमेंस डे भारत में 13 फरवरी को मनाया जाता है क्योंकि इस दिन सरोजिनी नायडू, जो कि जानी मानी फ्रीडम फाइटर रही हैं, पोएट रही हैं, जिन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है, इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। What is the theme for World Unani Day in the year 2024? वर्ष 2024 में यूएस यूनानी दिवस का विषय क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है Unani medicine for one earth one health. देखिए, वर्ल्ड यूनानी डे ये हर साल 11 फरवरी को मनाया जाता है क्योंकि इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है हकीम अजमल खान की। यूनानी डे 2024 का थीम रहा Unani medicine for one earth one health. National conference on Unani medicine for one earth one health ये हाल ही में ऑर्गेनाइज की गई Central Council for Research in Unani Medicine द्वारा पूसा न्यू दिल्ली में। What are the names of the four variants of business credit cards launched by HDFC Bank? HDFC Bank द्वारा लॉन्च किए गए बिजनेस क्रेडिट कार्ड्स के चार प्रकारों के नाम क्या हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है Biz First, Biz Grow, Biz Power and Biz Black.
देखिए, प्राइवेट लेंडर HDFC bank ने क्रेडिट कार्ड्स की एक नई बिजनेस रेंज लॉन्च की है एंटरप्रेन्योर्स के लिए, फ्रीलांसर्स के लिए, प्रोफेशनल्स के लिए, जो कि एसएमई सेक्टर से संबंधित हैं। चार वेरिएंट्स में अवेलेबल हैं, Biz First, Biz Grow, Biz Power and Biz Black. तो यहाँ पर 55 डेज का इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। HDFC bank ने हाल ही में 300 मिलियन यूएस डॉलर, अ, जो है रेस किए हैं अपने first ever sustainable finance bond issue के द्वारा। साथ ही आपको जानना चाहिए कि HDFC bank ने स्पॉन्सर एंड डेस्टिनेशन बैंक के रूप में कार्य किया, किसके लिए? Trading supported by blocked amount in secondary market में। HDFC bank NSE और BSE में क्लियरिंग एंड सेटलमेंट बैंक है। What is the name of the payment card launched for hassle free payments in AIIMS New Delhi? AIIMS नई दिल्ली में आसान भुगतान के लिए कौन सा कार्ड लॉन्च किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है AIIMS SBI smart payment card. देखिए, union minister for health and family welfare and chemicals and fertilisers doctor Mansukh Mandaviya, इन्होंने AIIMS SBI smart payment card launch किया है और इससे जो है एम्स न्यू दिल्ली में हैसल फ्री पेमेंट्स आप कर सकते हैं ट्रीटमेंट के लिए। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है सभी पेशेंट्स को, कोई भी सर्विस चार्ज इसमें नहीं है। तो जैसे ही कोई पेशेंट, अ, एडमिट होता है उसको ये स्मार्ट कार्ड दिया जाएगा। How much is the monetary penalty imposed by the RBI on Shri Sathya Sai Nagrik Sahakari bank Maryadit? Shri Sathya Sai Nagrik Sahakari bank Maryadit पर आरबीआई द्वारा कितना मौद्रिक जुर्माना लगाया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है 0.75 लाख रुपीस। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 0.75 लाख रुपीस की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है श्री सत्य साई नागरिक सहकारी बैंक मर्यादित भोपाल मध्य प्रदेश पर for non compliance with the directions issued by RBI on exposure norms and statutory other restrictions UCBs. RBI ने 0.50 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है अंजनगांव सुरजी नागरी सहकारी बैंक लिमिटेड महाराष्ट्र पर। आरबीआई ने 2.50 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Pusad urban cooperative bank limited Maharashtra पर। आरबीआई ने 1.0 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Shillong cooperative urban bank limited Meghalaya पर। C dot and which IIT signed agreement for 6G 140 gigahertz transmitter and receive module. C dot और किस आईआईटी ने 6G 140 gigahertz transmitter और रिसीव रिसीवर मॉड्यूल के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है आईआईटी रुड़की। आपको जाना चाहिए सी डॉट जो कि एक premier telecom research and development centre है department of telecommunication government of India का, साथ ही Indian Institute of Technology Roorkee IIT Roorkee, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत 140 gigahertz fully integrated transmitter and receiver module बनाए जाएंगे सिक्स जी एंड इसके बियॉन्ड रेंज के लिए।
ये एग्रीमेंट साइन किया गया है under telecom technology development fund TTDF scheme के दौरान, जो कि department of telecommunications government of India की स्कीम है, जिसे इस तरह से डिजाइन किया है ताकि जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं या इंस्टीट्यूशंस हैं जो technology design, development, commercialisation of telecommunication products में संबंधित हैं, उनको जो है फंडिंग सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके इस फंड से, टेलीकॉम टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड से। What is the name of the Indian Air Force helicopter display team that is participating in the Singapore Air Show 2024? Singapore Air Show 2024 में भाग लेने वाली भारतीय वायुसेना की हेलीकॉप्टर प्रदर्शन टीम का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन ए है सारंग। देखिए 71 पर्सनल की टीम इंडियन एयरफोर्स की, जिसका नाम सारंग हेलीकॉप्टर डिस्प्ले टीम है, ये पाया लेबर एयरबेस सिंगापुर में लैंड कर चुकी हैं। यहाँ पर सिंगापुर एयर शो 2024 में ये पार्टिसिपेट करने वाली हैं। तो यहाँ पर एरोबैटिक्स इवेंट्स में पार्टिसिपेट करेगी ये सारंग हेलीकॉप्टर डिस्प्ले टीम। साथ ही 5 एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर्स, जिन्हें ध्रुव भी कहते हैं, ये भी यहाँ पर पहुँचे हैं। ध्रुव हेलीकॉप्टर डिज़ाइन किए गए हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। Where was the regional community radio Sammelan South held to celebrate 20 years of community radio in India? Bharat में सामुदायिक रेडियो के 20 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में क्षेत्रीय सामुदायिक रेडियो सम्मेलन दक्षिण कहाँ आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन है अन्ना यूनिवर्सिटी चेन्नई। देखिए ministry of information and broadcasting ने एक रीजनल कम्युनिटी रेडियो सम्मेलन साउथ को ऑर्गेनाइज किया है अन्ना यूनिवर्सिटी चेन्नई में, क्योंकि कम्युनिटी रेडियो का भारत में 20 साल पूरे हो चुके हैं। First community radio station Bharat Ratna Shri L K Advani ji द्वारा 1 फरवरी 2004 को इनोग्रेट किया गया था। कम्युनिटी रेडियो एक थर्ड ईयर ब्रॉडकास्टिंग के तहत आता है, रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के तहत। पब्लिक सर्विस रेडियो ब्रॉडकास्टिंग और कमर्शियल रेडियो इनसे अलग होता है, थर्ड ईयर होता है ये। तो लो पावर रेडियो स्टेशंस होते हैं जिन्हें सेटअप और ऑपरेट किया जाता है लोकल कम्युनिटीज़ के द्वारा। तो जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं वो इस पर कई तरह के इशू चर्चा करते हैं, जैसे हेल्थ, न्यूट्रिशन, एजुकेशन, एग्रीकल्चर, ये सभी। Who flagged off the first trial cargo vessels from Maya Port in India to Sultanganj Port in Bangladesh? Bharat के माया बंदरगाह से बांग्लादेश के सुल्तानगंज बंदरगाह तक पहले परीक्षण मालवाहक जहाज़ों को किसने हरी झंडी दिखाई? सही आंसर ऑप्शन बी है शांतनु ठाकुर। देखिए first trial movements of vessels carrying stone aggregates from Maya port in India to Sultanganj port in Bangladesh, Maya Aricha route, ये सक्सेसफुली हाल ही में संपन्न हुआ। देखिए भारत के माया पोर्ट से और बांग्लादेश के जो सुल्तानगंज पोर्ट है यहाँ पर वेसल्स भेजे गए, स्टोन उनमें भरे हुए थे और रूट फॉलो किया इन्होंने माया अरिचा रूट। तो ये बांग्लादेश का फ्लैग वेसल है एम वी देश बांग्ला, जिसमें स्टोन वगैरह रहे, इसको हरी झंडी दिखाई गई minister of state for ports, shipping and waterways Shantanu Thakur द्वारा। कहाँ से? Maya inland custom port West Bengal से।
Maya Arisha port will reduce the distance from National Waterways 1 to Bangladesh and north eastern region by 930 kilometers. अच्छा, आपको ये जानना चाहिए जो inland waterways authority of India है इसने 25 न्यू नेशनल वाटरवेज आइडेंटिफाई किए हैं और मकसद तो ये है कि दो हज़ार सैंतालीस तक 50 वाटरवेज भारत में ऑपरेशनलाइज हो चुके हो जाएं। What is the percentage increase in the labour force participation rate in urban areas from October to December 2022 to October to December 2023? अक्टूबर से दिसंबर 2022 से अक्टूबर से दिसंबर 2023 तक शहरी क्षेत्र में श्रम बल भागीदारी दर में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है 49.9%। देखिए हाल ही में जो क्वार्टरली बुलेटिन है अक्टूबर से दिसंबर 2023 का ये जारी किया गया है। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट इसमें बताया गया है। अर्बन एरियाज़ में ये अक्टूबर से दिसंबर 2022 में 48.2% था, ये बढ़कर अब अक्टूबर से दिसंबर 2023 में 49.9% हो चुका है। किन के लिए? जो 15 साल से ऊपर के हैं। मेल के लिए ये 74.1% हो चुका है, फीमेल के लिए 25% हो चुका है। वर्कर पॉपुलेशन रेशो की बात करें अर्बन एरियाज़ में तो ये 46.6% हो चुका है अक्टूबर से दिसंबर 2023 में। और वहीं अगर हम फीमेल के लिए बात करें वर्कर पॉपुलेशन रेशो तो ये 69.8% हो चुका है फीमेल के लिए। फीमेल के लिए 22.9% हो चुका है, मेल के लिए 69.8%। यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट की अगर हम बात करें अर्बन एरियाज़ में तो ये डिक्रीज़ हुआ है, जहां अक्टूबर से दिसंबर 2022 में 7.2% था, वहीं ये अक्टूबर से दिसंबर 2023 में 6.5% हो चुका है। मेल के लिए ये 2023 में 5.8% रहा, वहीं फीमेल के लिए 8.6% रहा है। देखिए national sample survey office N double S O ये periodic level labour force survey अप्रैल 2017 से ही लॉन्च करता आ रहा है। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट मतलब percentage of persons in labour force in the population. Worker population ratio मतलब percentage of employed person in the population, और एम्प्लॉयमेंट रेट मतलब percentage of persons employment unemployed among the persons in the labour force. Who launched the greening and restoration of wasteland with agroforestry report and portal? Agroforestry group के साथ बंजर भूमि की हरियाली और बहाली रिपोर्ट और पोर्टल किसने लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन सी है रमेश चंद। देखिए greening and restoration of wasteland with agroforestry यानी कि grow report and portal launch किया गया है प्रोफेसर रमेश चंद, जो कि मेंबर है नीति आयोग के। ये रिपोर्ट स्टेट वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज एनालिसिस प्रोवाइड कराता है ताकि जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, वो रिस्टोरेशन प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ा सकें। Greening and restoration of wasteland with agroforestry grow sustainability mapping portal Bhuvan ये भी लॉन्च किया गया है, तो इसमें स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। आपको बता दें इंडिया का जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है इसमें फॉरेस्ट एग्रो फॉरेस्ट्री का जो शेयर है वो 8.65% का है और टोटल कितना है 28.42 मिलियन हेक्टेयर्स।
अच्छा, भारत ने एक एम भी रखा हुआ है कि हम 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर्स की जो डिग्रेडेड लैंड है उसको रिस्टोर करेंगे, साथ ही एडिशनल कार्बन सिंक क्रिएट करेंगे 2.5 से 3 बिलियन टन्स का। Which company will supply 11 Shakti electronic warfare systems to Indian Navy? कौन सी कंपनी भारतीय नौसेना को 11 शक्ति इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम की आपूर्ति करेगी? सही आंसर ऑप्शन बी है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ हैदराबाद, जिसके तहत 11 Shakti electronic warfare systems at the cost of twenty two, two thousand two hundred sixty nine point five four crore rupees में एक्वायर किए जाएंगे। आपको बता दें जो शक्ति ई डब्ल्यू सिस्टम है ये इंडिजिनसली ही डिज़ाइन किए गए हैं, डेवलप किए गए हैं, मैन्युफैक्चर किए गए हैं और ये इंटरसेप्ट कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक एमिशंस को और इनको इंडियन नेवी द्वारा यूज़ किया जाएगा, वारशिप में इनको इंस्टॉल किया जाएगा। In which district is the Gupteshwar forest located which has been declared as Odisha's fourth biodiversity heritage site? Gupteshwar one किस जिले में स्थित है जिसे उड़ीसा का चौथा जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है कोरापुट। देखिए, उड़ीसा गवर्नमेंट ने गुप्तेश्वर फॉरेस्ट जो कि कोरापुट डिस्ट्रिक्ट में है इसे अपना फोर्थ बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट नियुक्त किया है। इससे पहले स्टेट गवर्नमेंट ने मंडासारू जो कि कंधमाल डिस्ट्रिक्ट में है, महेंद्रगिरी गजपति में और गंधामर्दन जो कि बारगढ़ और बोलंगीर डिस्ट्रिक्ट में है, इसे बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया था। Union Minister Dharmendra Pradhan inaugurated the National Conference on APAAR One Nation One Student ID Card in which city? केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किस शहर में APAAR One Nation One Student ID Card पर राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन सी है न्यू दिल्ली। आपको जाना चाहिए कि Union Minister of Education and Skill Development and Entrepreneurship Dharmendra Pradhan इन्होंने नई दिल्ली में National Conference on APAAR One Nation One Student ID Card को लॉन्च किया है। अपार की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए कि Automated Permanent Academic Account Registry इसका नाम है और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ऑफ 2020 के तहत इसको लॉन्च किया गया है। 12 डिजिट की आईडी होती है जो कि हर स्टूडेंट को दी जाती है और इसके तहत जो भी एकेडमिक अचीवमेंट रही है बच्चे की वो एक जगह पर आपको प्राप्त हो जाती हैं। साथ ही आपको जाना चाहिए नई दिल्ली में ही Union Minister of Food Processing Pashupati Kumar Paras ने सुफलम यानी कि Startup Forum for Aspiring Leaders and Mentors Startup Conclave 2024 को इनोग्रेट किया है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखें। What is the OECD revised growth forecast for India in fiscal 25? 6.2%. Which company manufactures typhoid toxoid vaccine Typbar? Bharat Biotech. Which state or UT has announced free bus travel for the transgender community? Delhi. Tata Trust is set to launch India's first state-of-the-art small animal hospital in which city? Mumbai. Which ministry received the highest allocation among the ministries in the interim budget 2024-25? Answer is defense. आप में से कई स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए।
आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। Where is Indian Institute of Vegetable Research located? Nuremberg International Toy Fair held in which country? National Institute for Micro, Small and Medium Enterprises is in which city? How many Indian national veterans who had been in Qatari custody since August 30, 2022 were released on 11 Feb in Doha? Union Home Minister and Minister of Cooperation Amit Shah inaugurated uh, Narnarayan Shastri Institute of Technology in which city? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट में अवश्य ही बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी को प्रोवाइड कराते रहते हैं और डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। Thank you guys.